हेलो व्यूअर्स, आज हम पढ़ेंगे राहुल सांकृत्यायन का जीवन परिचय। तो इसमें हम उनकी रचनाएं, भाषा शैली और साहित्य में स्थान देखेंगे। और यदि इसके स्थान पर प्रश्न आता है कि इनकी भाषा शैली की विशेषताएं बताइए, तो भी आपको यह भाषा शैली ही लिखना है। इससे आपको पूरे में से पूरे अंक प्राप्त होंगे एग्जाम में। तो शुरू करते हैं राहुल सांकृत्यायन की रचनाएं। तो इनकी रचनाएं हैं मेरी जीवन यात्रा, दिमागी गुलामी, घुमक्कड़ शास्त्र। तो यहाँ पर हमने तीन ही रचनाएं लिखी है, बहुत ही आसान है जिससे कि आपको याद हो जाए। मेरी जीवन यात्रा, दिमागी गुलामी, घुमक्कड़ शास्त्र। भाषा शैली, राहुल सांकृत्यायन भाषा के विद्वान थे। उनकी भाषा सहज, सरल, व्यावहारिक, खड़ी बोली है। उनकी भाषा में तत्सम व तद्भव शब्दों का प्रयोग मिलता है। उनकी रचनाओं में मुहावरे व लोकोक्ति का यथास्थान प्रयोग किया गया है। तो ये उनकी भाषा हो गई है। इसके बाद शैली है। उनकी शैली सहज व स्वाभाविक है। उन्होंने अपनी रचनाओं में विवेचनात्मक, वर्णनात्मक व व्यंग्यात्मक शैली का प्रयोग किया है। तो यह भाषा शैली है। आजकल एग्जाम में दो या तीन नंबर के प्रश्नों में आता है lekhak parichay, तो उसमें उनकी भाषागत विशेषताएं पूछी जाती है या फिर भाषा शैली या फिर भाषा की विशेषताएं पूछी जाती है। तो हमें भाषा शैली में जो लिखा है पूरा ही लिखना है। एक बार फिर से हम देख लेंगे भाषा शैली। राहुल सांकृत्यायन भाषा के विद्वान थे। उनकी भाषा सहज, सरल, व्यवहारिक, खड़ी बोली है। उनकी भाषा में तत्सम व तद्भव शब्दों का प्रयोग मिलता है। उनकी रचनाओं में मुहावरे व लोकोक्ति का यथास्थान प्रयोग किया गया है। उनकी शैली सहज व स्वाभाविक है। उन्होंने अपनी रचनाओं में विवेचनात्मक, वर्णनात्मक व व्यंग्यात्मक शैली का प्रयोग किया है। इसके बाद है साहित्य में स्थान। राहुल सांकृत्यायन यात्रा साहित्य के प्रवर्तक माने जाते हैं। हिंदी साहित्य में उनका महत्वपूर्ण स्थान है। तो इस प्रकार ये जीवन परिचय या lekhak parichay है राहुल सांकृत्यायन का। यदि आप इस तरह से एग्जाम में लिखोगे तो आपको पूरे में से पूरे अंक प्राप्त होंगे। एक बार फिर से देख लेंगे इसको ताकि आप आसानी से याद भी कर लो इसको देखते ही साथ में। तो रचनाएं हैं इनकी मेरी जीवन यात्रा, दिमागी गुलामी, घुमक्कड़ शास्त्र। भाषा शैली, राहुल सांकृत्यायन भाषा के विद्वान थे। उनकी भाषा सहज, सरल, व्यवहारिक, खड़ी बोली है। उनकी भाषा में तत्सम व तद्भव शब्दों का प्रयोग मिलता है। उनकी रचनाओं में मुहावरे व लोकोक्ति का यथास्थान प्रयोग किया गया है। उनकी शैली सहज व स्वाभाविक है। उन्होंने अपनी रचनाओं में विवेचनात्मक, वर्णनात्मक और व्यंग्यात्मक शैली का प्रयोग किया है।
साहित्य में स्थान। राहुल सांकृत्यायन यात्रा साहित्य के प्रवर्तक माने जाते हैं। हिंदी साहित्य में उनका महत्वपूर्ण स्थान है। तो इस प्रकार हमने राहुल सांकृत्यायन का lekhak parichay पूरी तरह से देख लिया है। इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा नौवीं और दसवीं की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।